Hello everyone, welcome to Qushyka Education. मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा। इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Child Development and Pedagogy की कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो पहला है आपका, मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान है। यह कथन स्किनर का है, वॉटसन का है, पियाजे का है या वुडवर्थ का है। तो आंसर है आपका बी, वॉटसन का है। विकास उत्पाद है अधिगम का, अधिगम तथा परिपक्वता का, अभ्यास का या परिपक्वता का। ठीक है, तो जो डेवलपमेंट होता है उसमें दोनों चीज़ें होती हैं, लर्निंग भी एंड मैच्योरिटी भी। तो आंसर आपका बी है। समाजीकरण प्रक्रिया के प्रारंभ होने की अवस्था को बाल्यावस्था कहते हैं, शैशव अवस्था कहते हैं, किशोर अवस्था कहते हैं या प्रौढ़ अवस्था कहते हैं। जो सोशलाइजेशन होता है, समाजीकरण जो होता है, उससे पहले की अवस्था को हम शैशव अवस्था कहते हैं। नेक्स्ट है, सात वर्ष की आयु तक पहुंचते पहुंचते एक सामान्य बालक का शब्द भंडार हो जाता है एक हज़ार, तीन हज़ार, छः हज़ार या फिर ग्यारह हज़ार। आंसर है आपका सी, छः हज़ार। नेक्स्ट क्वेश्चन, गिलफोर्ड का बुद्धि सिद्धांत निम्नलिखित में से कौन सा है? त्रियामी सिद्धांत है, द्वियामी सिद्धांत है, पदानुक्रमिक सिद्धांत है या बहुआयाम सिद्धांत है। आंसर है आपका त्रियामी सिद्धांत है। A, A is the answer. Okay, मजबूत चौड़े कंधे एवं सीने तथा संतुलित शरीर वाले व्यक्ति कृत्रिम के किस वर्ग में आते हैं? पिकनिक्स, एस्थेनिक्स, एथलेटिक्स। तो जो आते हैं वो आपके आते हैं एथलेटिक्स में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेड पी डी संबंधित है स्किनर से, वाइगार्स्की से, पियाजे से या वुडवर्थ से। तो आंसर है आपका सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था सामाजिक परंपराओं के हस्तांतरण में सबसे अधिक प्रभावशाली है? परिवार, विद्यालय, पड़ोस या सामाजिक वर्ग। जो सोशलाइजेशन है आपका उसमें सबसे ज़्यादा जो होता है आपका परिवार बहुत ज़्यादा प्रभावशाली रहता है। ठीक है, नेक्स्ट, बुद्धि से संबंधित है अच्छी तरह निर्णय करना, तर्क करना, समझना, उपयुक्त सभी। तो आंसर है आपका डी, उपयुक्त सभी। आसान क्वेश्चन था। बुद्धि परीक्षण के लिए पहला परीक्षण निम्नलिखित में से कौन सा है? Perman Merrill scale, Perman Stanford revision, Binet Simon परीक्षण, बर्ट लंदन रिवीजन। कौन सा है आपका? सी, बीने साइमन परीक्षण। नेक्स्ट, पियाजे के भौतिक विकास के पहले संप्रत्यात्मक चरण प्री जो कंसेप्चुअल फेज होता है उसकी अवधि कितनी होती है? जन्म से दो वर्ष तक, दो से चार वर्ष तक, चार से सात वर्ष तक, सात से बारह वर्ष तक। तो जो आंसर है आपका प्री कंसेप्चुअल जो फेज होता है वो चार से सात वर्ष तक होता है। नेक्स्ट है, मानसिक विकास का परिणाम होता है बालक की याद करने में की जो योग्यता होती है वो बढ़ जाती है। बालक की सामाजिकता में विकास होता है। बालक के द्वारा स्वानुभव द्वारा लाभ प्राप्ति की योग्यता, उसकी सामान्य योग्यता में वृद्धि। तो आंसर जो है आपका वो है सी, बालक के द्वारा स्व अनुभव द्वारा लाभ प्राप्ति की योग्यता, मानसिक विकास का डेवलपमेंट होता है उसका, ठीक है। उच्च बौद्धिक विकास किस प्रकार के बालक से संबंधित है? प्रतिभाशाली, जड़ बुद्धि बालक, औसत बालक, इनमें से कोई नहीं। आंसर है आपका प्रतिभाशाली। नेक्स्ट, किस प्रकार का बालक समस्यात्मक बालक कहलाता है? मंद बुद्धि, पिछड़ा बालक, प्रतिभाशाली बालक, चोरी करने वाला बालक। चोरी करने वाला बच्चा जो है वो समस्यात्मक बालक कहलाता है। जब कोई छात्र अपनी कल्पना एवं बुद्धि द्वारा नई वस्तुओं का निर्माण कर लेता है तो वह कहलाता है प्रतिभाशाली छात्र, असाधारण छात्र, अपराधी छात्र, सर्जनात्मक छात्र। तो जो आंसर है आपका सर्जनात्मक, जिसको हम क्रिएटिविटी बोलते हैं, ठीक है, वो अपनी कल्पना और बुद्धि के द्वारा नई चीज़ें क्रिएट कर रहा है तो सर्जनात्मक बच्चा कहलाएगा। नेक्स्ट है आपका अमूर्त चिंतन की अधिकता होना किस प्रकार के बालक की विशेषता है? प्रतिभाशाली, अपराधी बालक, सामान्य बालक, मंदबुद्धि बालक। आंसर है आपका ए, प्रतिभाशाली बालक की विशेषता है। ओके, नेक्स्ट है अधिगम के मनोविश्लेषण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? क्लार्क लियोनार्ड ने, सिगमंड फ्रायड ने, कर्ट लेविन ने या उपयुक्त में से किसी ने भी नहीं। तो जो आंसर है आपका सिगमंड फ्रायड ने, ठीक है। नेक्स्ट, प्रेरणा का मांग सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? प्रेरणा का मांग सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? आंसर है आपका, ऑप्शन दिए हुए हैं आंसर के, Clark Leonardo, Abraham Maslow, Kurt Lewin. तो जो आंसर है वो है आपका बी, अब्राहम मैस्लो। शिक्षण चरों में छात्र है स्वतंत्र चर, आश्रित चर, मध्यस्थ चर, उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो आश्रित यानी कि वो टीचर पर डिपेंड रहते हैं, आश्रित चर। फ्रोबेल ने निम्न में से किस शिक्षण पद्धति का प्रतिपादन किया है? फ्रोबेल ने निम्न में से किस शिक्षण पद्धति का प्रतिपादन किया है? आज के जो हमारा सेट है थर्टी क्वेश्चन का, उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि आपके डाटा बेस्ड हैं, यानी कि आपको अपना माइंड ना लगा के आपको आपके कंसेप्ट लर्न होने चाहिए, ठीक है। बलोदन पद्धति, मोंटेसरी पद्धति, प्रोजेक्ट विधि या डाल्टन पद्धति। तो आंसर है आपका बालोदन पद्धति या किंडरगार्टन इसको बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेंटी फिफ्थ, निम्न में से कौन सी पुस्तक जॉन डीवी द्वारा लिखी गई है?
Emil social contract, democracy and education, then new helps. Answer है आपका डेमोक्रेसी एंड जो एजुकेशन है वो आपकी जॉन डीवी द्वारा लिखी गई है। ट्वेंटी सिक्स, अधिगम सिद्धांत का संबंधवाद सिद्धांत किसने दिया? अधिगम सिद्धांत का संबंधवाद सिद्धांत किसने दिया? थॉर्नडाइक ने, हल ने, गुथरी ने या फिर गैन? तो आंसर है आपका थॉर्नडाइक ने। सूत्र सारांश निष्कर्ष किस शिक्षण पद्धति के सोपन है? आगमन के, निगमन के, विश्लेषण के या फिर समस्या समाधान के? आंसर है आपका बी, निगमन के। नेक्स्ट आपका अभिप्रेरणा का प्रथम संघटक कौन सा है? क्वेश्चन में बोल रही हूँ, एक्चुअली विजिबल नहीं हो रहा है। अभिप्रेरणा का प्रथम संघटक कौन सा है? आवश्यकता, अंतर्दो, प्रोत्साहन, अभिप्रेरक। वो कहते हैं ना कि सभी चीज़ों की जो जननी होती है वो आपकी आवश्यकता ही होती है, ठीक है। आवश्यकता आविष्कार की जननी है, ठीक है ना। तो ट्वेंटी एट्थ का ये है। अधिगम को तल रूप दिया है टोलमैन ने, लेविन ने, थॉर्नडाइक ने, वाटसन ने। तो ये ट्वेंटी नाइन का आंसर है आपका बी, लेविन ने। लास्ट क्वेश्चन, व्यापक कक्षा शिक्षण संबंधित है बड़े बड़े कक्षा कक्ष से, शिक्षकों की अधिकता से, छात्रों के कम होने से या कक्षा में निर्धारित छात्रों की संख्या से अधिक छात्र होने से। आंसर है आपका डी। ओके, तो ये थे हमारे आज के थर्टी क्वेश्चन और नेक्स्ट हम कल डालेंगे आपका लेक्चर और कुछ आज जो थ्योरेटिकल जो पियाजे के सिद्धांत हैं वो आज करेंगे। ओके।